बिहार चुनाव में इस बार सुपर गठबंधन के जरिए बिहार की जमीन से जुड़ी पार्टियां राज्य के सभी विधानसभा सीट से अपने उम्मीदवार चुनाव में उतारने का फैसला किया है। सुपर गठबंधन में फिलहाल 10 से अधिक राजनीतिक दल शामिल हैं, जो अपने अपने प्रभाव क्षेत्र में अपने उम्मीदवार का चयन कर रहे हैं ताकि चुनाव में एनडीए और महागठबंधन को चुनौती दिया जा सके। दरअसल पिछले दिनों पटना के आइएमए हॉल में करीब दर्जन भर पार्टियां एक साथ एक मंच पर आकर यह ऐलान किया कि इस चुनाव में सुपर गठबंधन एक सीएम और चार डिप्टी सीएम का नाम सामने रखकर चुनाव में उतरेंगे ताकि चुनाव के दौरान कोई जातिगत समीकरण या धर्म के नाम पर वोटरों को वर्गला नहीं सके। इस सुपर गठबंधन का मकसद वोटरों को एनडीए और महागठबंधन की हकीकत से परिचित कराते हुए सामाजिक न्याय के नाम पर राज्य के लोगों को ठगने वालों से सचेत करना होगा ताकि बिहार की दुर्गति को रोका जा सके। सुपर गठबंधन ने साफ किया कि न्याय के साथ विकास और तथाकथित सुशासन का राग अलापने वाले मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने 15 वर्षों तक जनता की अनदेखी कर अपनी कुर्सी बचाने में लगे रहे। जनता में बेरोजगार मुंह फाड़े सुरसा की तरह बढ़ती रही। सुपर गठबंधन के नेताओं का कहना है कि जन आक्रोश से डरकर इस बार जन रैली की बजाय एनडीए वर्चुअल रैली की तैयारी कर रही है। सुपर गठबंधन के नेता इंजीनियर राजकुमार पासवान ने कहा कि सत्ता से बेदखल होने की छटपटाहट में अब सुशासन राज्य में चुनाव लाभ पाने के लिए हत्या कराओ और फिर नौकरी पाओ का नारा गढ़ा जाने लगा है, जो काफ़ी दुर्भाग्यपूर्ण है। जनता ने मन बना लिया है, अब नीतीश कुमार कुछ भी कर लें, अपनी कुर्सी बचाने में नाकाम साबित होंगे। जनता का विश्वास हासिल कर एक बेहतर विकल्प सुपर गठबंधन ही बनेगा।
सुपर गठबंधन में ग्यारह पार्टियां हैं अभी तक और हम लोग एक मजबूत सशक्त पार्टी हैं, जमीनी पार्टी हैं, जो कि एनडीए और महागठबंधन को हम लोग मुंह तोड़ जवाब देने का काम करेंगे आगामी बिहार विधानसभा चुनाव में। और एनडीए यूपीए जिस तरह से बिहार को दीमक की तरह चाट चुका है, उससे हम लोग बचाने आए हैं और बचा करके अब बिहार को एक नया बिहार बनाने आए हैं। वो बिहार जो महात्मा गांधी ने सपना देखा था स्वराज के माध्यम से, बाबा साहब आम्बेडकर ने सपना देखा सब संविधान के माध्यम से। आपको बता देना चाहता हूँ कि जो सपनों का बिहार है, एपीजे अब्दुल कलाम साहब का सपनों का बिहार है, वो वैसा बिहार बनाना चाहते हैं। बाहर बाढ़ सुखाड़ की समस्या हो, चाहे यहाँ पे आपको बता दें कि उद्योग धंधे को लालू के सरकार में आपको बता दें कि 80 परसेंट अस्सी परसेंट उद्योग धंधा ठप हो गया, बंद हो चुका और 20 से 25 परसेंट ये एनडीए सरकार में, भाजपा और नीतीश सरकार में इन्होंने जो लॉकडाउन में स्थिति देखने को मिला और अभी वर्तमान स्थिति में आज जीडीपी कहाँ चला गया साहब? माइनस सत्ताईस परसेंट डीजीपी जीडी जीडीपी चला गया और ऐसे हालात में बिहार कहाँ जा रहा है, देश कहाँ जा रहा है? देखिए, सुपर गठबंधन का हम लोगों ने गठन इसलिए किया है कि 30 वर्षों से कोई विकल्प नहीं है और बिहार के लोग ये कहते थे कि एनडीए और महागठबंधन के अलावा कोई तीसरा विकल्प नहीं है। तो बिहार को, आवाम को, युवा पीढ़ी, नौजवान को और बेरोजगार युवाओं को, बहन बेटियों के लिए और बिहार के विकास के लिए हमने सुपर गठबंधन नाम दे करके और एक विकल्प पेश किया है कि बिहार एक उन्नत प्रदेश बने और यही सब कुछ हो। हमारी गठबंधन जो है जातिवाद पे हम लोग विश्वास नहीं करते हैं, हम लोग वैज्ञानिकवाद पे विश्वास करते हैं और हम लोग जाति का जहाँ तक बात है तो उनको मान सम्मान देने के लिए एक मुख्यमंत्री के साथ चार डिप्टी सीएम हम लोग दे रहे हैं बिहार में। और वो वो दे रहे हैं कि एक अगर मान लिया कि पिछड़ा से है तो एक दलित, महिला, मुस्लिम और स्वर्ण से दे रहे हैं, तो सभी को हम लोग साथ लेके चल रहे हैं। ये नहीं कि जातीय गठबंधन को हम लोग आज तक जो राजनीति हुई है इन तीस वर्षों में, जाति, लाठी, धर्म, मजहब, गाय गोरू पे ही राजनीति हुई है, जिसका नतीजा है कि बिहार में संतावन पॉइंट टू परसेंट युवा लोग हैं और वो लोग बेरोजगार बैठे हुए हैं। ये किसका then है? यही लालू, नीतीश, रामविलास पासवान, ये लोग जो गठबंधन गठजोड़ बना करके जाति के नाम पे वोट लेकर चले जाते हैं और पंद्रह साल पंद्रह साल का ये लोग ट्वेंटी ट्वेंटी मैच कर रहे हैं। आज भी अगर युवा नौजवान पीढ़ी लोग तैयार नहीं होते हैं और सुपर गठबंधन पे विश्वास नहीं करते हैं तो बिहार के लिए दुर्भाग्य होगा। उन, उन जो बच्चे लोग हैं अपना भविष्य और कल के भविष्य सुरक्षित नहीं रखना चाहते हैं। जो बेटा यहाँ का बेरोजगार नौजवान पीढ़ी लोग जो अपने बीमार माँ बाप को छोड़ के, बीमार बीवी बच्चों को छोड़ करके दिल्ली या बॉम्बे, पंजाब, हरियाणा जाते हैं रोजी रोजगार के लिए, और यहाँ पे इस तीस वर्षों में आपको बता दें कि एक सुई की भी फैक्ट्री नहीं खुली और नीतीश जी और नीतीश जी और महागठबंधन ये लोग सब सिर्फ झूठी ढोल पीटने में लगे हुए हैं कि विकास किया, विकास किया, विकास किया, कुछ विकास नहीं हुआ। आपको बता दें कि सामाजिक न्याय की सरकार में सबसे ज़्यादा शोषित वंचित लोग हैं तो सामाजिक न्याय के लोग ही हैं। और यहाँ के जो किसी जाति किसी धर्म से लोग हों और जो बेटा लोग, आपको तो यहाँ पे एक सुई की फैक्ट्री नहीं है, साबुन की फैक्ट्री नहीं है। आपको बता दें कि यहाँ पे आ, ये कोकोनट ऑयल का फैक्ट्री नहीं है, सरसों तेल का फैक्ट्री नहीं है। सब लोग राजस्थान, बॉम्बे, यहाँ से हर घर में हॉर्लिक्स पिए जाने वाले वो बॉम्बे से बन के आता है।
पटना से खुलासा के लिए सुजीत कुमार सिंह के साथ विक्की कुमार की ये खास रिपोर्ट।